नमस्कार दोस्तों, welcome to PK Classes। दोस्तों Tribology, Tribology kya hai, किस किस फील्ड में Tribology आती है एंड कहाँ पे Tribology का यूजेस है, आज हम जानेंगे Tribology के बारे में, जो कि कमेंट्स में बहुत सारे छात्र हैं जो कि Tribology सब्जेक्ट के ऊपर, जो एक इलेक्टिव सब्जेक्ट है, कुछ वीडियोस की डिमांड कर रहे थे, जिनकी रिक्वेस्ट पर मैं आज आपको Tribology से संबंधित जानकारी कुछ शेयर करूंगा। तो जिसमें दोस्तों सबसे पहले हमको ये जानना है कि Tribology kya hai, किस-किस जगहों पे इसका उपयोग होता है और कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां पे हम Tribology को कंसीडर करते हैं। तो दोस्तों जो भी छात्र PK Classes में फर्स्ट टाइम है, जो अभी भी PK Classes से नहीं जुड़े हैं, वह चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही दोस्तों वीडियो को लाइक भी करें। तो आइए दोस्तों देखते हैं Tribology। तो Tribology आपकी जो है, Tribology kya hai, सबसे पहले हम इसके बारे में जानें। तो Tribology एक ऐसा क्षेत्र है जहां पे हमारा friction wear and friction wear and lubrications का उपयोग किया जाता है। Friction wear and lubrication means जब हम friction wear and lubrication का अध्ययन करते हैं तो वो हमारी Tribology कहलाती है। तो tribology means study of friction wear and lubrications of interacting surface in relative motion. जितने भी हमारे मशीन्स हैं, हम ऑटोमोबाइल सेक्टर्स की बात करें या किसी भी फील्ड की बात करें, हर जगह पर Tribology है जो कि यूज होती है। फ्रिक्शन की बात करें तो कोई भी ग्राउंड सरफेस पे कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो उस पर स्टैटिक फ्रिक्शन है जो कि अप्लाई हो रहा है, फ्रिक्शन लग रहा है। सिमिलरली इसी प्रकार यदि हम किसी मशीन एलिमेंट्स की बात करें, बेयरिंग की बात करें, शाफ्ट की बात करें, गियर बॉक्स की बात करें या किसी भी मशीन पार्ट्स की बात करें, हर जगह पे आपकी जो Tribology है वो अप्लाई होती है। तो Tribology मीन्स आप समझ गए होंगे कि Tribology का मतलब क्या है, लुब्रिकेशन, वियर एंड फ्रिक्शन का अध्ययन। ये हमारा आता है किसके अंदर, Tribology के अंदर, जहां पे किसी भी इंटरेक्टिंग सरफेस के बीच में रिलेटिव मोशंस होता है या मोशंस नहीं भी हो रहा है, कोई चीज रखी हुई है तो इसको इन्वॉल्व होगी tribology। Surface failure due to rubbing is a major problem that affects the life. Means surface failure. जितने भी हमारे मशीन्स पार्ट्स या एलिमेंट्स हैं जिनके सरफेस डैमेज होते हैं या सरफेस खराब हो जाते हैं, घिस जाते हैं, जिसके कारण हमारे मशीन्स पार्ट या एलिमेंट्स की जो लाइफ है, ड्यूरेबिलिटी है एंड रिलायबिलिटी है, वो कम हो जाती है या इससे हमारी प्रभावित होती है। तो the knowledge of surface interactions is essential to mechanical engineers. तो यहाँ पे हमारी जो इंजीनियर्स हैं, स्टूडेंट्स हैं, इन सभी के लिए इससे संबंधित नॉलेज होना, जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है, जिसके लिए आरजीपीवी द्वारा Tribology करके एक सब्जेक्ट आपका इलेक्टिव में रखा गया है, जिसमें किसी किसी कॉलेजेस में Tribology को चूज किया है, कोई ऑटोमोबाइल को चूज किया है या कोई X Y Z other elective subject को लिया है। तो इसमें Tribology में आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जो हम कंटेंट आपको रिप्रेजेंट करेंगे वो कंटेंट काफी कम होगा, लेकिन इसकी एप्लीकेशन या इसके क्षेत्र के बारे में आपको कुछ अपने से वर्ड ऐड करते हुए इसमें आपको रिप्रेजेंट आंसर्स में करना होगा। ठीक, now area of tribologies. Tribologies कौन कौन से एरिया में यूज होती है, कौन कौन सी फील्ड है जहां पे हम Tribology को उपयोग करते हैं। तो Tribology जो आपकी है ये तीन क्षेत्र हैं, तीन एरिया हैं, जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रिक्शन। फ्रिक्शन मीन्स घर्षण। तो फ्रिक्शन जो है it is the resistance to relative motion between two bodies in contact. Friction means ये रेजिस्टेंस है, जब कोई दो बॉडी कांटेक्ट में होती हैं तो जो रिलेटिव मोशन होता है तो उसके बीच में जो लगता है वो घर्षण लगता है। मान लो कि जैसे कि एक पानी की बाटल है और ये इस सरफेस पर रखी हुई है, तो इसको हम बोलेंगे स्टैटिक फ्रिक्शन, क्योंकि फ्रिक्शन तो यहाँ पे भी लगेगा क्योंकि ये बॉडी आपकी स्टेबल है और रखी हुई है। लेकिन जब इस तरह के सरफेस होते हैं जहां पे स्टैटिक्स की बात हो सकती है या रोलिंग फ्रिक्शन की बात हो सकती है, तो रोलिंग फ्रिक्शन में आपके कोई भी दो मशीन्स एलिमेंट्स, जब दो कोई मशीन एलिमेंट्स हैं ये रोल करते हैं, मोशन करते हैं one to in other against, तो इनके सरफेस के कारण जो इसमें एक्ट होता है वो है फ्रिक्शन। तो the friction increase with load and surface roughness. आपको ध्यान रखना है कि जो घर्षण है, फ्रिक्शन है, ये बढ़ जाता है किसके कारण, एक तो लोड के कारण कि किसी ऑब्जेक्ट या एलिमेंट्स पर लोड ज्यादा आ रहा है, या दूसरा उसका जो सरफेस है वो खुरदरा है, रफ है, स्मूथ सरफेस नहीं है। तो ये सरफेस और लोड पे क्या करता है, लोड के कारण फ्रिक्शन है जो कि बढ़ता है, इंक्रीज होता है।
And can be decrease. अब हम इसके लिए कम कैसे कर सकते हैं? तो friction we can reduce by the use of lubricant and reduce surface roughness. यदि हम कोई दो मशीन्स पार्ट के बीच में लुब्रिकेंट का यूज करें, ऑयल्स का यूज करें या ग्रीसेस का यूज करें, तो लुब्रिकेंट जो है ये घर्षण को कम करता है। साथ ही हमारे जो सरफेस रफनेस है, यदि सरफेस रफनेस कम होती है, उसको हम स्मूथ सरफेस बनाते हैं, तो वहां पे भी आपका जो फ्रिक्शन है वो डिक्रीज हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ये हमारा जो फ्रिक्शन है, पहला एरिया जहां पे हमारी Tribology आती है। सेकंड है वियर। वियर का मतलब होता है loss of material of one or more components when they slide against each other. Loss of material, wears के लिए यदि हम बात करें तो जैसे कि आपने देखा आपकी स्लीपर या शूज हैं जिनके नीचे से सोल हैं, वो क्या होता है, घिस जाते हैं। घिसना मतलब बियर, क्योंकि जब हम किसी भी सरफेस पे चलते हैं तो बीच में यदि कोई हार्ड पार्टिकल्स आपका आ जाता है, मान लो कोई छोटा सा पत्थर है, शार्प एज का पत्थर है, वो नीचे ग्राउंड फ्लोर और इस सरफेस के बीच में आ गया और हम चल रहे हैं, तो चलने में इसमें क्या होता है कि वियर होता है, मीन्स हमारे जूतों के जो सोल है रबर, वो डैमेज होती है। हम गाड़ियों के टायर्स की बात करें तो टायर्स भी हमारे थ्री फोर ईयर्स में क्या होते हैं, उसकी जो ग्रिपिंग है वो पूरी बियर आउट हो जाती है। तो इसमें हमारे मटेरियल क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। बियर हमारी दो प्रकार की है, एक एब्रेसिव बियर है और एक एडेसिव बियर है। जैसे कि यहाँ बियर के डायग्राम में मैं आपके लिए एक सिंपल सा डायग्राम लिया है। दो सरफेस हैं, दो सरफेस के बीच में एक छोटा सा हार्ड स्मॉल पार्टिकल्स है जो कि रखा हुआ है। अब इस पार्टिकल्स के कारण हमारे ये जो सरफेस हैं, हार्ड या सॉफ्ट सरफेस हैं, तो पार्टिकल हार्ड है, सरफेस सॉफ्ट है। जब इस पे हम चलेंगे या मोशन होगा स्लाइडिंग, तो इसमें क्या होगा, मटेरियल लॉस होगा, बियर आउट होगा। इसी प्रकार हमारे पिस्टन रिंग है, पिस्टन है या हमारे मशीन्स एलिमेंट हैं जिनका क्या होता है, बियर होता है। लेकिन इसको हम स्मूथ और प्रॉपर लुब्रिकेशंस का उपयोग करें तो इसके लिए हम कम कर सकते हैं। ठीक, now third is lubrication. Lubrications reduce to friction and wear from sliding और मूविंग सरफेस। लुब्रिकेशंस आप जानते हो, हमारी जब भी हम बाइक की सर्विसिंग कराते हैं तो हम एक लीटर इंजन ऑयल डलवाते हैं, वो हमारा क्रैंकशाफ्ट, क्लच प्लेट और इन सब जगहों पे क्या होता है, लुब्रिकेंट होता है, जिससे हमारे पार्ट या पिस्टन और सिलेंडर के बीच में फ्रिक्शन डिक्रीज होता है और इंजन का पावर कम से कम लॉस होता है। तो लुब्रिकेशंस आपका हर जगह पे हम लुब्रिकेंट का यूज करते हैं, लुब्रिकेशंस का उपयोग करते हैं। किसके लिए? फ्रिक्शन एंड वियर को रिड्यूस करने के लिए और मशीन्स एलिमेंट पार्ट या पार्ट्स की लाइफ को इंक्रीज करने के लिए। Now Use of tribology, tribology का उपयोग किस जगह पे किया जाता है? तो Tribology यूज फॉर बेरिंग्स, जैसे कि आपको इंट्रोडक्शन में ही बताया कि बेरिंग्स हो गया, pump, automatic and manual gearing system, जो हमारे व्हीकल्स में गियर बॉक्स यूज होता है जिससे हम गियर को चेंज करते हैं, तो यहाँ पे भी। इसके बाद विंड टरबाइन, यदि हम एनर्जी के क्षेत्र की बात करें तो एनर्जी में विंड एनर्जी में विंड टरबाइन हो गया, गियर बॉक्स हो गया और इसके जो पार्ट्स वगैरह होते हैं यहाँ पे भी Tribology उपयोग की जाती है। मेटल वर्किंग, हम मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करें तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आपका metal working, fluids, surface in grinding and tool wear, क्योंकि जब हम किसी टूल से किसी भी मेटल्स को कट करते हैं तो कट करते हैं तो हमारे टूल भी मटेरियल लॉस होता है, क्योंकि टूल घिसता है, टूल हमारा वियर आउट होता है। इसके बाद एरोस्पेस एंड स्पेस में और बायोमेडिकल्स में टिश्यूज वगैरह के लिए हमारी जो Tribology है ये दोस्तों आती है। तो Tribology के संबंधित आपके एक तो यूज, एक तो एरिया, सेकंड इंट्रोडक्शन, इन चीजों को आप याद रखेंगे, इनसे बहुत सारी चीजें आपके माइंड में ऑटोमेटिकली आएंगी और आप अपने एग्जाम में अच्छे से आंसर दे पाएंगे। तो दोस्तों Tribology पर ये मेरा फर्स्ट वीडियो है जो कुछ छात्रों की डिमांड के ऊपर मैं लेके आया हूं। I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.